So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Vodafone Idea और Bharti Airtel के बारे में। सो गाइस, दोनों ही स्टॉक्स में आज हमें तीन बड़ी खबरें देखने को मिल रही है और इन खबर का क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है इन स्टॉक्स पे वो भी हम देखेंगे। हालांकि आज अगर देखा जाए तो मार्केट पॉजिटिव था और इन स्टॉक्स में भी अच्छी बढ़त देखने को मिली, अच्छे मोमेंटम के साथ ये शेयर दोनों की दोनों ही दोनों ऊपर की ओर जाते हुए नजर आए हैं। और ये तीन बड़ी खबरें हैं और यहाँ पर 5G से रिलेटेड कुछ खबरें हैं। जिस तरीके से गवर्नमेंट ने यहाँ पर अनुरोध किया था, यहाँ पर तीन कंपनीज़ के साथ Vodafone Idea, Bharti Airtel और रिलायंस के साथ यहाँ पर तीनों कंपनियों से इन्होंने अनुरोध भी किया था यहाँ पर पीएम ने, और बिल्कुल उसके बाद इन शेयर्स में काफ़ी लोगों का इंटरेस्ट बढ़ गया है। यहाँ पर 5G में अगर देखा जाए तो ये तीनों की तीनों ही कंपनीज आगे रहेंगी। बट आज बात होंगी Vodafone Idea और Bharti Airtel के बारे में, और Vodafone Idea में काफ़ी बड़ा मोमेंटम आ सकता है। As a short term basis पे आप अच्छा पैसा इसमें कमा सकते हो। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें होंगी दोनों ही शेयर्स को लेकर, तो वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं हमारे फर्स्ट स्टॉक Vodafone Idea के ऊपर। तो गाइस यहाँ पर स्टॉक के ऊपर जाओ उससे पहले हम देख लेते हैं क्या न्यूज़ है। जो फर्स्ट न्यूज़ यहाँ पर आ रही है, टेलकॉम में raising their 5G inter enterprise business plan analyst. तो यहाँ पर जो टेलीकॉम सेक्टर है और अपने 5G business को आगे बढ़ाने के लिए अभी सक्षम हो गए हैं और फिर से वो काम इस पे कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर जब 5G की बात चलती है तो काफ़ी लोग यहाँ पर उसको काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल बना देते हैं और वही आगे भी हमें देखने को मिला था, पिछली बार भी हमें देखने को मिला था। और अभी अगर देखा जाए तो जो एनालिस्ट है उन्होंने कहा है कि ये अपने काम को और आगे बढ़ा सकते हैं। Reliance Jio, Bharti Airtel, Vodafone Idea में focus their plan 5G enterprise business to focus on medium sized corporates for new revenue stream with expected competition from large corporate and tech major who could enter the fray for captive private networks using the next gen technologies analyst. तो यहाँ पर जो एनालिस्ट का मानना है, जिस तरीके से जो टेलीकॉम सेक्टर की कंपनीज है रिलायंस जियो, Bharti Airtel, Vodafone Idea, ये अभी फिर से जो अपने 5G plan है उसके ऊपर फोकस कर सकता है 5G business पर। पहले ये मीडियम साइज यानी छोटे पैमाने पे काम कर रहा था, बट अब ये बड़े पैमाने पे काम कर सकता है। जिस तरीके से 5G auction की न्यूज़ काफ़ी टाइम से यहाँ पर चल रही है, उसके बाद तो ये काफ़ी यहाँ न्यूज़ में आ चुका है। वही सेकेंड न्यूज़ के ऊपर भी चलते हैं गाइस।
और ये जो दूसरी खबर है बिल्कुल उसके यहाँ पर अगेंस्ट है। वही अगर देखा जाए 5G auction flat subscriber growth में weak on Airtel Voda Idea stock. तो गाइस यहाँ पर अगर कहें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर 5G के आने पर जो यहाँ पर जो सब्सक्राइबर है उनका काफ़ी ज़्यादा भार आ सकता है एयरटेल और वोडाफोन के ऊपर। हाँ गाइस, यहाँ पर क्या चल रहा है तो बिल्कुल यहाँ पर कंपटीशन तगड़ा रहने वाला है और जिस तरीके से आगे एक कंपनीज अपने को आगे प्रमोट करेंगी तो यहाँ पर जो यहाँ पर जो यहाँ अगर देखा जाए जो सब्सक्राइबर्स है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे और इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर हो सकता है। तो देखना होगा किस तरीके से आगे काम होता है। और यहाँ पर कई एनालिस्ट का मानना भी है कि आने वाले टाइम में इनकी जो ग्रोथ है वो कम हो सकती है, ऐसा भी मानना है। बट ऐसा उनका क्यों मानना है वो तो यहाँ पर पता नहीं है गाइस। वही अगर बात करें तो वोडाफोन आइडिया लिमिटेड आज स्टॉक में क्या देखने को मिलने वाला है और जो थर्ड न्यूज़ है इसी से रिलेटेड है। वोडाफोन आइडिया लिमिटेड आज बिल्कुल स्टॉक में एक बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिली है। आठ रुपये चालीस पैसे के प्राइस पे ये शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ आज नज़र आया है। यहाँ पर पैंतालीस पैसे तक की बढ़त हमें इस शेयर में देखने को मिली है 5.66% के हिसाब से। बात करें अगर इसके ऊपर और एक न्यूज़ आई है उसकी, तो जो बोर्ड है वो बिल्कुल कंसिडर यहाँ पर कर रहा है 500 करोड़ फंड रेजिंग के लिए। और यहाँ पर यहाँ पर जो 5G auction है उनमें आगे बढ़ चक बढ़ चढ़ कर वोडाफोन भी आने वाला है, यहाँ पर आगे आने वाला है। तो 500 करोड़ की फंड रेजिंग यहाँ पर हो सकती है। तो यहाँ पर काफ़ी सारी कंपनीज जो है ऑलरेडी रेडी है वोडाफोन को फंड दे, वोडाफोन आइडिया को फंड देने के लिए। तो देखना होगा आगे क्या होता है। तो ये भी एक बड़ी न्यूज़ है गाइस। वही बढ़ते हैं अब आगे। वोडाफोन आइडिया के जो लेवल्स हैं वो काफ़ी शानदार बनते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर इन लेवल्स को अगर आप देखोगे तो ऐसा लगता है कि अब गिरावट ख़त्म हो चुकी है। अब यहाँ से एक बड़ी बढ़त आ सकती है और बिल्कुल बड़े पैमाने पे ये शेयर आगे बढ़ने वाला है। यहाँ पर लेवल्स की बात कर रहा था तो यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम आपको देखने को यहाँ पर मिल रहे हैं। काफ़ी अपसाइड डाउन मोमेंटम पहले भी हमें देखने को मिले थे। एक पैटर्न क्रिएट हो रहा है जहाँ जब भी इसने सपोर्ट लिया है एक नया हाई लगा है, यहाँ पर सपोर्ट लिया था हाई लगा, यहाँ पर सपोर्ट लिया हाई लगा। यहाँ पर अगर सपोर्ट लेता है तो देखना होगा किस तरीके से ऊपर जाता है। तो बिल्कुल गिरा-, गिरावट यहाँ पर ख़त्म हो चुकी है। ऑलमोस्ट एक तगड़ा सपोर्ट वोडाफोन आइडिया लिमिटेड के ऊपर यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है गाइस। तो बिल्कुल वोडाफोन आइडिया आने वाले टाइम में तगड़े तरीके से बढ़ने वाला है। अब चलते हैं गाइस भारती एयरटेल के ऊपर। भारती एयरटेल ने काफ़ी दमदार रिटर्न्स आज इस स्टॉक ने दिए हैं। वही अगर देखा जाए तो किस तरीके से ये शेयर बढ़ा है, छः सौ बावन रुपये पचहत्तर पैसे तक की एक तगड़ी बढ़त हमें देखने को मिल रही है।
ग्यारह रुपये पचासी पैसे तक की बढ़त हमें इस शेयर में आज देखने को मिली है। 1.85% के हिसाब से स्टॉक बढ़ा है गाइस। यहाँ पर बिल्कुल इसका मार्केट कैप तो दमदार है ही है, 3.70 लाख करोड़ का। आज हुआ क्या, छः सौ बयालीस रुपये के ओपन पे ये शेयर ओपन हुआ था। और बात करें अगर इसके 52 वीक्स यहाँ पर सॉरी गाइस आज के हाई की, तो यहाँ पर छः सौ अट्ठावन रुपये हैं। सो गाइस अब बात कर लेते हैं भारती एयरटेल के लेवल्स की। तो जो लेवल्स नज़र आ रहे हैं यहाँ पर भारती एयरटेल लिमिटेड में काफ़ी शानदार ये लेवल्स हैं। और इन लेवल्स को अगर देखोगे तो यहाँ पर आपको कुछ जगहों पे तगड़ा सपोर्ट लेता हुआ ये शेयर नज़र आने वाला है। तो बिल्कुल उसी लेवल पे स्टॉक ऑलरेडी एक सपोर्ट ले चुका है। ऑलरेडी काफ़ी बड़ी जो गिरावट थी वो ख़त्म हो चुकी है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में यहाँ पे कंसोलिडेट करके काफ़ी तगड़ा हाई इसने लगाया था, जो बिल्कुल यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे सपोर्ट लेके स्टॉक ने एक हाई यहाँ पर लगाया, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर सपोर्ट लिया, फिर नीचे आया, फिर सपोर्ट लिया और आज फिर से एक कुछ दिनों से नीचे आता हुआ नज़र आया था और फिर से इसने सपोर्ट लिया है। तो गाइस यहाँ पर टारगेट 700 से 700 से 750 या फिर 780 रुपये के आसपास जा सकता है। जो भी इसका 52 वीक्स का हाई है उसे ब्रेक कर सकता है, क्योंकि इसी के अंदर ये ट्रेड कर रहा था। तो बिल्कुल यहाँ से एक बड़ा जंप आने की पूरी से पूरे चांसेस हैं और बिल्कुल 1000 तक भी ये स्टॉक जा सकता है। बिल्कुल ब्रेकआउट का सिनेरियो भी यहाँ पर आगे क्रिएट होने वाला है। तो गाइस दोनों ही शेयर्स के बारे में काफ़ी कुछ बातें हो गई हैं आज इस वीडियो में। तो वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं और वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.